हुआ है सो अलो स्टुडेंट्स क्वेशन नमबर सेवन और एक्सराइज 12.2 यह स्टार्टिंग ठीक है क्वेशन नमबर सेवन में भी अगर बात करें तो बिल्कुल सिक्स्ट क्वेशन जैसे ही है एरिया मैंने बनाती है एक सर्कल बनाया है सर्कल में आपको दिख रहेगी ज क्या एप्रोच लगानी है यहां पर मैं सिर्फ आपको गाइड कर रहा हूं इस पर्टिक्लर क्वेशन के लिए यह आपको खुद ही प्रेक्टिस करना है ठीक है अगर कुछ उसके बाद भी कोई प्रॉलम आती है तो आप सिक्स्ट क्वेस्टिन को जरूर करके देखें अग अगरे और यहां पर मैं वन ट्वेंटी रग दूँगा क्योंकि जो एंगल ओफ सेक्टर वन ट्वेंटी डिए ठीक है फिर यहां से मैं सेक्टर का अब आपको पताए एरिया और ट्रेंगल भी चाहिए होता है मुझे एरिया ट्रेंगल हमें रिक्वार्मेंट होती है तो हा हाफ बेस क्या होता है स्ट्वेंट आपके लिए एबी एन हाइट क्या है आपकी ओडी मैं इसको दी मन लेते हैं अब आपको यह भी पताए कि जो एबी है वो कैसे निकलता है वह एक्शुली मैं टू इंटू एडी है अगर मैं देखता हूं दोसको ट्वाइस ओफ एडी क् ट्राइंगल को स्टेडी करता हो इस केस में तो यह टू से टू कैंसल हो जाएगा सिर्फ एडी इंटू ओडी आ गया अब आप एडी अगर निकालते हैं तो एडी की वैल्यों आपको पता है कि यह हो जाती है आर साइन ठीटा वाई टू ठीक है अगर मैंने ठीटा इस कंप अगर लिख दिया और यह साइन 60 nd को सिश्टी आ अब आप इसली निगाल सकते हैं सिर्फ आपको माइनस करना है क्लियर कृसिन नम्बर एट पर आते हैं स्टुएंट्स क्रिशन नम्बर एट में एक स्टोरी टाइप दे दिया है वह और उसको समझने का ट्राइब करता है इक पर क्या कह रहे हो कियता है ओहर्स होर्स इस ट्राइड टू अप पैग ओफ वन कॉर्नर ओफ स्क्वेर चीए एक स्क्वेर है और स्क्वेर के जो कॉर्णर का आपको यह भी बताओना चीए 90ग यहां पर उसको टाया किया गया टू पैग ओना कॉर्णर ओफ स्क्वेर चीक है और फिफ्टीन सेंटीमीटर बई मींस ओफ फाइव मीटर चीक है अब जो होर्स है स्क्वैर सेव्ट ग्रीन ग्रास फील्ड औ टाई किया गया फाइब मीटर की लॉंग रॉप के साथ किके तो अगर मैं उसको यहां से टाई कर दूँगा तो वह सिर्फ इसी पॉर्चन में घूंता रहे गा ऐसे राइट है फाइब से 5 मीटर क्योंकि यह मन्याब किसी भी मदलब आप अध्या पर किसको टाई करता है और तो मैं क्वाल लगी है तो वह किस तरह का ट्रेक्ट फॉलो या अगर आप ट्रैक की बात करते हैं तो ट्रैक हमें किलियरली दिख रहा है कि एक 90 डिग्री एंगल है और मैंने आपको बताया अगर मेरे लिए रेडियस का पिलिए है इस केस में तो यहां पर यही काम करना है find the area of the corresponding sorry मैंने गलत study कर दिया find the area of the part of the field in which horse can graze अच्छा horse can graze मतलब क्या the area area of field in which horse can graze अब graze कर रहा है तो it means कहीं ना कहीं मैं अगर mathematical बात करूं तो वह area of sector को निकालने के लिए ही बोल रहा है ठीक है तो मैं यहां पर सीधा apply कर देता हूं पाई यार स्क्वेड ठीटा divided by 360 पाई की वैल्यू पर अभी मैं एज़ेटी रखता हूं और यह हो जाता है फाइव स्क्वेड डिस इस नाइनटी डिवाइड बाई 360 नाइनटी से 360 कैंसल फोर आ जाता है यह आ जाता है इस ट्वेंटी फाइब पाई अपॉर सेंट मीटर स्क्वेड क्योंकि मीटर में तो इतना एरिया उसको मिला होड्स को ग्रेज करने के लिए इसके बोलता है दा इंक्रीज इंडरेज एरिया इफ रोब इस टैन मीटर लॉग अचा देखिए यहाँ पर इसे ने बोल दिया कि अगर मैं टैन मेटर लॉग कर देते हैं रोब को है तो क्या होगा अब देखे सेक्टर बढ़ गया अपना सेक्टर बढ़ जाएगा उस्केस में various इंग्रीजill मार इंग्रीजिंग एरिया इंग्रीज मद्लमर तो एरिया और फील्ड दा नियू एरिया लिध का सीर नीव एरिए ओफ फील्ड कि इन विच होड़ कैन ग्रेज अब दिके रेडियस हमारी चेंज जाएगी रेडियस बन जाएगी हमारे लिए 10 मीटर क्योंकि एरिया इंक्रीज हुआ तो पाई इंटू 10 स्क्वेर इंटू 90 अपॉन 360 एंगल में कोई चेंज नहीं होगा क्योंकि एंगल 90 डिग्री ही रहना है तो यह फोर आ गया अब यह रहता है हंड्रेड अपॉन फॉर पाई है करेक्ट इंक्रीज इन एरिया हम निकाल पाई 25 पाई अपॉन फॉर माइनस कर देंगे हैं तो हमारे लिए आजाता है यह 75 पाई अपॉन फॉर आप चाहे तो आप आंसर यहां छोड़ सकते हैं यह भी करेक्ट ही माना जाएगा करेक्ट तो इस केस में हमारे सामने यह रिजल निकर कर आया है क्वेस्चिन नमबर न क्रीशन नमबर नाइन में इसर्ट इस केस में ब्रोच है ठीक है ब्रोज का डिजाईन कुछ इस तरह से एक सर्कुलर ब्रोच टाइप है वह और उस पूरे सर्कुलर ब्रोच को अगर हम देखें तो डाएमिंटर के त्रूब डिवाइड किया गया है ठीक है तो कितने के ओपर अगर देखते हैं तो वायर इस ऑलसो यूज्ट इन मेकिंग एक सिल्वर वायर से बनाया गया है सब कुछ और सिल्वर वायर यूज्ड हुआ है सभी लाइन्स पर ठीक है अब यह हमें निकालना है कि फाइंड टोटल लेंथ ओफ दा सिल्वर वायर रिक्वायड अब देखेंव यहां पर दो चीज आती है एक तो जो सिल्वर वायर यहां पर लगाे इस पोर्शन रिक्वर्शन कहीं करेक्ट दूसरा लगा है वायर डाइमीटर के उपर पर तो क्या है length of the wire तो मैं एक बार और रीट करता हूं फिर आपको समझने ही को सिस करिएगा अब ब्रोच is made with a silver wire in the form of a circle with diameter 35 mm अब हमें diameter भीग दिया हुआ है उसको मैं इहां लिख देता हूं diameter is equal to 35 mm the wire is also used in making five diameters the wire is also used in making five diameters which divides the circle into 10 equal sectors so length of the wire length of wire used is equal to care क्या हो जाएगा length of how many diameters we have used 1 2 3 4 5 5 diameters we have you length of five diameter diameters plus क्या हो जाएगा circumference right circumference of circle क्योंकि silver wire चारोत्रप भी यूजवा और diameter के ओपर भी यूजवा तब जाकर वह एक design बना तो length of diameter क्या हो जाएगा 35 इन्टी फाइव इन्टी फाइव फाइव क्योंकि 35 mm गिवन है चीक है यहां तक हमारा clear होती है स्टोरी प्लस circumference क्या हो जाएगा circumference क्या होती है टू पाए आर और और मेरे लिए यहां पर होगा 35 अपॉन टू मैं क्यों कर रहा हूं टू से डिवाइड क्योंकि 35 और मुझे क्या चाहिए मुझे तो रेडियस चाहिए तो रेडियस क्या होता है हाफ correct यह आ गया इसके बाद मैं सिर्फ एड कर रहूंगा यह आपर और मुझे रिजल्ट मिल जाएगा तू से देखे टू कैंसल हो जाता है ट्वंटी टू अपॉन सेवें इंटू थर्टी फाइव सो वन सेवेंटी फाइव प्लस वन हंड्रेड टैन सो इट इस फाइव एट टू टू एट फाइव एम एम सिल्वर वायर की रिक्वाइर्मेंट होगी अगर मुझे इनकी चारों बाउंडरीस को औ और डायमेटर के ऊपर कवर करना है ठीक है इसके बाद आता है फाइंड एरिया ओफ इच सेक्टर देखिस सेक्टर सेक्टर समने स्टार्टिंग से माना है कि वह एक्वल है तो हमारा काम क्या है सबसे पहले यह देखना है कि अगर मैं 360 डिग्री एंगल के बात करता हूं तो अंगरा ऑफ सेैंगे आफ सेक्टर तो एंग डिग्री आंगल रहा वह तो हर एक सेक्टर के पास 36 डिग्री थोन्ग अब मुझे सिर्फ यह बताएं एरिया ओफ सेक्टर क्या होता है एरिया ओफ सेक्टर अगर मुझे निकालना हो इच सेक्टर सो फॉर्मला है पाई आर स्कुर्ट थीटा अपॉन अपॉन थीटा रहा हूं क्योंकि मैं रेडियस क्योंकि बच्चे कभी कभी हाँ पर मिस्टेक कर देते हैं और यह हो जाता है थाफ में रहेना है डाइमेटर कभी कभी गलती से पूर्ट हो जाता है इन दा फॉर्म आफ रेडियस तो बिलकुल आप यहां पर सेपरेटरी देख रहा हूं और तू भी में टू टैम्स दिखूँगा तो फॉर आ गया और नीचे मुझे यहां पर मिलता है टैन क्लियर अब यह सेवन और फॉर तो नीची आ जाएंगे मेरे सामने उपर ट्वंटी टू थर्टी फाइव थर्टी फाइव अपॉन सेवन इंटू फॉर इंट इंटिकशन का बड़ा इंपर्टेंट रोल है आपकी मुल्टिप्लिकेशन आपका ये conceptual की by two है तो by two कैसे shift होना है नीचे ये छोटी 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 चीज़े हैं जो आपको इन में perfection लाना ही पड़ेगा तब जाकर आपकी calculation part में error खतम हो सकती है क्योंकि हमेशा problem आती है बच्चों को इस तरह की calculation में तो वो ही आपको अपनी strong करनी है students right now is question में भी अगर यही बात देखते हैं जो next वाला question है वो ही एक umbrella वाला question है क्योंकि umbrella भी एक circular form ही होती है और umbrella में अगर देखते हैं तो already sectors में divide होता है जो उसकी stick होती है वो कहीं न कहीं उस particular circle को sector में divide कर रही होती है है और वह equal sector ही होते हैं तो यहां पर भी वही बात आती है कि एक umbrella है उसमें eight ribs है eight ribs which are equally spaced assuming that umbrella is a flat circle क्योंकि umbrella कुछ बच्चों को लगेगा कि वह curve form होता हम उसको एक flat माल के चल रहा है कि अगर हम फ्लैट लें क्योंकि हमें two d form में ही लेना है उसको अगर हम एस्यूम करें जो umbrella है वह एक flat circle है जिसकी radius four point sorry 45 cm है find the area between the two consecutive ribs जो two consecutive ribs है उनके बीच में area क्या होगा it means consecutive ribs का मतलब यहां पर है दो sticks के बीच में और stick का मतलब हमारे लिए है वो radius अगर मैथमेटिक लिए बात करूंगा तो वो बन जाएगा मेरे लिए radius तो हमें उसका area निकालना है तो इट मीज सेक्टर का area निकालना है राइट सो करते हैं स्क्रेशन को स्ट्रेट्ट नमबर ओफ रिप्स वी आ राइटिंग है नमबर ओफ रिप्स इस इक्वल टो एट राइट एड नमबर ओफ सेक्टर्स अगर मैं देखूं तो वो भी एट है राइट रेडियस रेडियस ओफ सर्कल 45 सेंटिमीटर हमें क्या चाहिए एरिया एरिया बिट्वीन टू कॉंजिक्टिव रिप्स इट मीज हमें मैथमेटिकली चाहिए एरिया ओफ सेक्टर अपनी लेंग्वेज में आगर बात करें तो चीक है अब एरिया ओफ सेक्टर का मतलब है है पाई आर स्कुरेट थीटा डिवाइड़ बाई 360 अब पाएगा वेल्यों ट्वन्टी टू अपन सेवन हमें मालूम है आर इस एंड्येट टीटा चाहिए स्ट्टेट एंगल ओफ सेक्टर अगर एंगल ओफ सेक्टर की बात करते हैं तो 360 डिवाइड होता है 8 equal parts में अगर 8 equal parts में divide होता है तो 84032 and 4845 डिग्री मतलब हर एक जो रिब है मेंस हर एक सेक्टर है सोरी every sector is containing 45 डिग्री एंगल 45 divided by 360 तो आपके सामने यह value पूट किया और आपके सामने यह answer आ सकता है 45 को मैं अगर इसमें डिवाइड करता हूँ 45 को इसमें डिवाइड किया जाए so it will be 8 right now in this case 25 sorry 22 45 into 45 divided by 8 and 7 is left अब simply आप यहां पर आपको decimal में तो जा नहीं पड़ेगा कोई दूसरा option नहीं बच जाता है so I think you can do this one question number 11 is you know students related to car car का जो वाइबर होता है वो कहीं ना कहीं एक sector follow करता है अगर देखें आप तो क्योंकि इसका एक point fix है और एक moving पॉइंटर जो ऐसे move करता है और sector बनाता है तो अगर मैं वन कार के बात करूँ तो टू ब्लेट से तो मंदल दो सेक्टर वहां पर फॉर्म होने वाले ठीक है अब मैं हाँ पर सिर्फ एक नॉर्मल सा एक्जेम्पल लेता हूं कि सपोज यह आजाता है मेरे पास और यह मेरे पास वह सेक्टर है जो मैं कार के ओपर बनता है हमारी राइट अब कार के ओपर हमारा इस सेक्टर बना इस कार का यह 25 सेंटीमेटर मैंने लिया है और जो एंगल है वह 115 डिग्री ऐसे दो बनेंगे ओवेसली करेक्ट सेम विद्शेम एंगल एंड सेम रेडियस अब इसकेस में कुछ भी नहीं है बड़ा सिंपल साहिए वह कहारा है फाइंड टोटल एरिया क्लीन एच एट इच स्वीप ओफ दा ब्लेड ठीक है टोटल एरिया अब देखिए यहां पर सिंपल साहिए टोटल एरिया का उतलब ह है राइड सेक्टर्स लिख दो ज्यादा अच्छा है क्योंकि दो सेक्टर बन रहे है तो कितना हो जाएगा हमारा टू इंटू पाई आर स्क्वेड थीटा अपन थ्री सिक्स्टी डिग्री सो इट विल बी नाओ टू इंटू ट्वंटी टू अपन सेवन मैं देखि नीचे ले लेता हूं सीधर डिरेक्ली थी सिक्स्टी आर इस ट्वंटी फाइव इंटू ट्वंटी फाइव थीटा इस वन वन फाइव डिग्री करेक्ट इस केस में अब यहां पर हमें थोड़ा क काम ज़ादा है हमरा क्योंकि हमें कैल्कुलेशन करना ही है तो दीकिए थोड़ा स्टार्ट करते हैं इसमें क्या कर सकते हम ऑके इसको एक काम करते हैं डिखिए यह फाइव से डिवाइड हो रहे है 25525 और इसको भी कर देता है 57 35 और 272 आ गया आपका तूसे यह भी कैंसे ल 25 है 5 है 115 नीचे में रहा जाता है 7 into 18 चीक है अब इस केस में मुझे नहीं रखता आप ज्यादा को डिविजन कर पाएंगे हैं चीक है बाकी कुछ भी नहीं हो सकता है मैं सिंपल मल्टिप्लाई करना पड़ेगा 25 इंटू 55 मैं यहां ले लिया ठीक है 1155 एंटू 115 डिवाइज़ बाए 126 अब आपको यहां पर सिंपल मल्टिप्लिकेशन के अलावा कोई दूसरा चांस नहीं वचता है तो आपके सामने जब मल्टिप्लाई करेंगे 25 और 55 की तो 158 125 रिजल्ट आता है और नीचे 126 जैसे डिवाइड करेंगे आपके सामने 1254.96 सेंटिमीटर स्क्वेर जो एप्रोक्सिमेटी है चीक है तो यह दोनों वाइप का स्वेप्ट एरिया है राइट नाओ क्वेस्टि क्वेशन नमबर 12 कि क्वेशन नमबर 12 में बात करेंगे तो वह कहता है टू वान शिप्स फॉर अंडर वाटर रॉक्स ठीक है लाइट हाउस इस प्रेट लाइड कलर लाइड ओवर सेक्टर ऑफ एन एंगल आपने लाइट हाउस की बात करने तो लाइट हाउस कुछ ऐसा हो समझ लेते हैं यहाँ लाइट है और लाइट वो क्या गड़ती चारों तरफ फॉल करती है अब जैसे यह है उसने सपोस्ट बोला कि उच्छ लाइट है वो 16.5 किलो मेटर तक जा सकती है ठीक है 16.5 किलो मेटर तक मूफ करती है और एक सेक्टर बनाती है इस तरह से अगर कोई प्रब्लम आ रही होती है तो यहाँ पर उसने कितना एंगल कवर किया यह सपोल मैंने बोला यह एक्टी डिग्री एंगल उसने कवर कर देती है तो कितना एरिया है उसने देखिए इल्कुल इस क्वेसिन को इन्होंने मैथमेटमेटिक लीन पूछ कर थोड़ा ल लाइट हाउस के थुरू कवर होता है जहां पर सिप्स को वांड किया है सकता है तो 16.5 किलो मेटर क्या बना मेरे लिए वह रेडियस का काम कर गया ठीक है एक्टी डिग्री क्या हो गया एंगल वह सेक्टर बन जाता है ठीक है तो यहां पर मैं लिखूंगा कैसे वह समझने फाली बात है यहां पर लिखते हैं एंगल और सेक्टर कि फोर्म घ्राइट हाउस तो आप उसको क्या बोल देंगे एक्तिग डिग्री ची कह लेंद्थ ओफ लेंट ओफ लेंद्थ और आर्क के यह डिस्टेंस और ऐसे लिख देते हैं डिस्टेंस ओफ आर्क फॉर्म फ्रॉम लाइट हाउस लाइट हाउस से उस आर्का जो डिस्टेंस है वो कितना है 16.5 किलोमीटर और उसको हम क्या बोलते हैं रेडियस बोलते हैं ठीक है एरियाःः ओफ सी ओवर विच मैं बुकिस लेंगवेश को यहाँ पर यूज दавно क्योंकि हमें वह ही उस करना और बाद में हम क्या करेंगे उस बोल देंगे कि आक्शली मैं वो हमसे area of sector पूछ रहा है एक्शली में वह area of sector पूछ रहा है यह अपको पताए पाई आर स्कुर्ड थीटा अपॉन 360 टिक है तो मैं इसको अभी पाई रखता हूं आर मेरे लिए आता है 16.5 into 16.5 theta is 80 and it is 360 यह आ जाता है ठीक है अब दिखें यहां पर वैसे मुझे नहीं रखता कुछ ज्यादा कुछ चेंज हम कर सकते हैं बट ट्वंटी टू अपन सेवन आप रख लिजी 36 16.5 16.5 and it correct अगर मैं इसको 49 जा बोल देता हूं फोर्ट टूजा एट हो जाता है ठीक है इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर पाएंगे यह 44 16.5 16.5 44 यहां चाहिए इस टू का मैंने 22 में मल्टिप्लाइ किया एंड 63 इसके बाद आप उपर वालों की मल्टिप्लाइ कर दें नुमेरेटर की डिनोमिनेटर की एंड यू हव टू डिवाइड आपको मिलेगा 11979 एंड वी डिवाइड वाइड वाइड सिक्स्टी थ्री एंड फाइनली यू विल गेट 190.14 एंड आंसर आपका किलोमेटर स्क्वेर में आएगा रीजन कि आपने रेडियस भी किलोमेटर में लिए इस बात को बिलकुल धियान रखेगा यहां पर बहुत मिश्टेक कर देते हैं बच्चे अंदर राउंट टेबल एक राउंट टेबल है ठीक है उसको कवर कर रहे हैं 6 एक्वल डिजाइन आपको दिख रहे होगे 6 एक्वल डिजाइन सम बना रहे हैं आपन ठीक है और फाइंड दीजाइन रेडियस हमें 28 cm गिविन है हमें कोस्ट ओफ मेकिंग डिजाइन इस एक्वल डू 0.35 रुपीज पर मीटर स्क्वेर ठीक है पर सेंटिमेटर स्क्वेर स्वरी एंड रेडियस भी गिविन है रेडियस ओफ कवर इस एक्वल टू तो 28 रेडियस ओफ कवर में आर ले लेता हूं 28 सेंटिमेटर इस केस में डिजाइन बन रहा है अब डिजाइन बनाने के लिए अगर आप देखें तो यह वाला जो हमने जहां पर जिग-जग लाइन लिए यह एक सेग्मेंट है इस सर्गल के लिए और सेग्मेंट के एरिये के मुझे क्या चाहिए होगा formula area of segment और अगर मैं और भी इसमें तेखू तो एंगल ओफ सेक्टर क्या बनता है students एंगल ओफ सेक्टर एंगल ओफ सेक्टर का मतलब है कि इसमें छे सेक्टर बनेंगा ऐसे right 23456 इंगल ऑफ सेक्टर बन जाएगा 360 डिवाइड बाइड बाइड शिक्स्टी सोरी इट इस सिक्स्टी डिग्री इच एंगल 60 डिग्री कवर करेगा बिल्कुल करेगा बट मैं अभी एक सेग्मेंट का एरिया निकाल लेता हूं उसके बाद मैं उसको सिक्से मल्टिप्लाइ गरता हूं तो मुझे वो एरियों डिजाइन मिल जाएगा अब एडियों सेग्मेंट का मतलब क्या एरियों और सेक्टर पुराना फंड़ा ठीक है माइनस एडियों और ट्रेंगल मैं अभी ऐसी लिग देता हूं सिंपर एडियों सेक्टर का मतलब है आर स्कूर्ट ठीटा अपॉन 360 and area of triangle कैसे निकालते हैं आप R sin theta y2 and cos theta y2 यह बिलकुल अब आपको समझ जाना ची कैसे आता है यह है पाई R is 28 square theta is 60 divided by 360 minus R is sorry R square R square is 28 square and it will be sign 30 degree and cos 30 degree क्यों ले रहे हैं क्योंकि 60 का हाफ चीक है इस चीज़ को समझ लीजीगा है ओके यहां पर आते हैं 6 हमारे पास आ गया अब देखिए 28 square में यहां ले लेता हूं common मुझे रहाता है पाई अपॉन 6 इस केस में और यहां पर है साइन 30 साइन 31 अपॉन टू एंड रूट 3 अपॉन टू एंड इस केस में 28 में रखता हूं अपना और इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं 22 अपॉन 7 & 6 रूट 3 अपॉन 4 यह हमारा सिर्फ एक एरिया निकला हमें निकालना है दिजाइन का एरिया तो एरिया ओफ डिजाइन हम ले लेते हैं एरिया ओफ डिजाइन कितने हैं हमारे 6 है तो 6 इंटू 28 स्क्वेर्ट और इस केस में 22 अपॉन 42 इसमें थोड़ा और हम कर लेते हैं इसको 236 11 11 अपॉन 21 रूट 3 बाए 4 करेक्ट तो यहां पर थोड़ा कैल्कुलेशन वर्ग हमारा आ जाता है अब देख लेते हैं क्या आता है 6 इंटू 28 इंटू 28 एंड यहां पर आता है 84 एंड इट विल बी 44 माइनस 21 रूट 3 चीक है और यहां पर यह मल्टिप्लाई करते हैं तो 48 68 168 इट इस 44 माइनस 21 रूट 3 की वैल्यू कुट कर देंगे हैं आपर तो यह आ जाता है 84 करेक्ट अब यहां पर थोड़ा कैल्कुलेशन वर्ग बन जाता है आपको पहले 21 और 1.732 की मल्टिפ्लाई करने है तो देहां पर यह कैल्कुलेशन मैंने कर दीया इस चीस में 29 को जब आप multiply करेंगे तो आपको यह result मिलेगा 44 में से minus करेंगे 7.628 यह multiply करते हैं 4704 फिर इनको multiply करने के बाद आपको 35882.112 आपको यहां पर यह result मिलता है चीक है और उसको 84 से भी divide करेंगे तो 427.168 यह आपको finally area of six segments आपको मिल जाता है अब कोस्ट पर आयता है students कोस्ट क्या कहता है कोस्ट की बात भी है यहां पर क्योंकि हमें कोस्ट ही निकालनी है actually में finally की कोस्ट कितना रगा तो क्या करेंगे 0.351 cm2 की cost है 0.35 तो इतने cm2 तो cost of making design so it will be 0.35 into 427.168 अब आप इसकी calculation जब करेंगे तो वो क्या आजाती है students it will be 427.168 so it will be 149 रुपीज 0.50 approximate this is the answer correct so in these questions आपको यही ध्यान रखना है थोड़ा calculation पार्ट है जो हमें करना ही है बिना उसके काम नहीं चलेगा राइट आँ अंसर हमारा थोड़ा कहीं से वैरी करता है सो इसमें यहां पर हमारा आंसर है यह थोड़ा आपको चेक करना है 464.28 आना चाहिए यहां पर यह करेक्ट सेंटिमेटर स्क्वेर तो जब आप इसमें करेंगे 464.28 से multiply तो आपको वो exact answer मिल जाएगा वो answer आपका हो जाता है 162.68 ठीक है 162.68 ठीक है तो यहां पर यह कभी कभी ऐसी प्रोब्लम हो जाती है आपको चेक करना पड़ेगा कहां पर mistake कर सकते हैं आप तो multiplication and each and everything you have to be very careful while you are multiplying ठीक है now question number 14 की बात करते हैं the correct answer in the following देखे area of sector क्या होता है area sector मैंने आपको बताया था पाए आर स्कूरर थीटा अपॉन 360 करेक्ट है अब यहां पर area of sector of an angle P अगर area of sector का जो angle है वो P दे दिया है ठीक है यह ठीटा है हमारे लिए ध्यान रखिएगा तो क्या होता है पाए आर स्कूरर पी अपॉन 360 आप देखिए कहां पर पाए आर स्कूरर 360 अपॉन यह पी अपॉन 360 गिवन है वही आपका आंसर हो जाएगा अगर आप देखें तो लास्ट वाला जो पार्ट है पी अपॉन 720 इंटु टू पाए एंड आर स्कूरर यह गिवन है अगर टू से मैं इसको काट दू तो 360 जैता है तो पाए आर स्कूरर पी अपॉन 360 जैता है जो बिल्कुल सही फॉर्मले को अप्रोच करता है तो आपका डी ओप्सन इसमें करक्क्त हुगा जाएगा राइट है एव रहा एट एठ आर तो आप आपका जैता है जा एख है जो इस पारिकुलर गुलर झालर जारा स्कूरर तो in this particular session we will discuss the combination of the figures where we will use the same type of formulas and we will try to find the area and perimeter the same thing so till then bye-bye thank you so much for watching this video